हाँ जी, तो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए organic chemistry से, तो आपको बताना है इनमें से राइट प्रोडक्ट कौन सा है। ठीक है, आपके पास हैलाइड एल्केन आपको पास गिवन है, एल्काइल हैलाइड, ठीक है, और इनका रिएक्शन आपको न्यूक्लियोफाइल के साथ कराना है और जो भी मैकेनिज्म यहाँ पर फॉलो करना है आपको वो भी मेंशन किया गया है। ठीक है, तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि जो भी मैकेनिज्म यहाँ पर है, जैसे एस एन वन है तो एस एन वन की सारी बातें दिमाग में रखनी है कि एस एन वन में carbocation as a intermediate form होता है, then उसके बाद न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है और ये रिएक्शन इस टाइप की reaction S N one mechanism follow करती है तो टू स्टेप्स में होती है। वहीं अगर एस एन टू में बात करें तो वो रिएक्शंस वन स्टेप में होती है और there is no formation of carbocation. ठीक, और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ट्रांजिशन स्टेट होता है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। ठीक है, जिसे हम वाल्डन इन्वर्जन भी बोलते हैं, जो कि हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में देखा था। ठीक, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को एक बार डिकोड करते हैं, देखते हैं ये सही है कि गलत है। अच्छा, ये इसका ओ, ओ नहीं है यहाँ पर, ध्यान रखना। अच्छा, तो आपके पास एक एल्केन है, ठीक है, सॉरी एल्काइल हैलाइड है, तो फिर न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है एस एन वन मैकेनिज्म से। तो हमें समझ आता है कि फर्स्ट स्टेप क्या होता है, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। तो ये ब्रोमाइड आयन के फॉर्म में निकल जाएगा और इस पार्ट पर कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब हमें ये पता है कि अगर carbocation as a intermediate form होता है एस एन वन में, तो हमें ये भी देखना होता है कहीं वो शिफ्ट तो नहीं हो रहा है। अगर शिफ्टिंग होगी तो हमें शिफ्ट भी कराना है। अब शिफ्टिंग तभी होगी जब फ़ायदा होगा। फ़ायदा किस चीज़ का होगा, स्टेबिलिटी का होगा। ठीक है, अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर इस दो अल्फ़ा हाइड्रोजन है, ठीक है, तो दो हाइपर कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे इसके। ठीक है, तो हमें ये समझ आ रहा है कि यहाँ पे दो अल्फ़ा हाइड्रोजन है। ठीक है, तो अगर हम इस कार्बन मतलब इस कार्बोकैटायन को थोड़ा स्टेबिलिटी देने के लिए शिफ्ट कर दें इस कार्बन पर, तो हमें समझ आ रहा है कि यहाँ पर तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन हो जाएंगे और यहाँ पर एक अल्फ़ा हाइड्रोजन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास चार अल्फ़ा हाइड्रोजन हुआ। तो हम कह सकते हैं कि हाँ भाई कुछ तो फ़ायदा हुआ, स्टेबिलिटी गेन हुआ है। अच्छा, अगर आपको ये समझ नहीं आया कि किस तरीके से हाइड्राइड शिफ्ट किया है तो एक बार देख लेते हैं। तो पहले कार्बोकैटायन यहाँ था और हाइड्रोजन आपके यहाँ पर अटैच थे। ठीक है, तो ये हाइड्राइड शिफ्ट बोला ना, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, तो ये क्या होता है कि एज अ हाइड्राइड निकलता है, हाइड्राइड के फॉर्म में निकलता है और ये यहाँ आ जाता है। अब चूंकि ये हाइड्राइड के फॉर्म में निकलेगा तो यहाँ कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन करेगा, क्योंकि हाइड्राइड है ना, इलेक्ट्रॉन ले लिए, इस बॉन्ड के जितने भी इलेक्ट्रॉन्स थे इसने ले लिए, किसने, हाइड्रोजन ने। ठीक है, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। तो इस तरीके से आपको कार्बोकैटायन शिफ्ट कराना है।
ठीक, तो हमने ये देखा कि अगर कार्बोकैटायन यहाँ होता है तो आपके पास चार अल्फ़ा हाइड्रोजन हो जाते हैं। अल्फ़ा हाइड्रोजन समझ रहे हो ना, अल्फ़ा कार्बन पर जो हाइड्रोजन अटैच्ड है उसे क्या बोलेंगे, अल्फ़ा हाइड्रोजन। तो ये अल्फ़ा कार्बन है यहाँ पर, ये भी अल्फ़ा कार्बन है, ठीक है, और इनके पास जो भी हाइड्रोजन है उसे हम अल्फ़ा हाइड्रोजन बोल रहे हैं, ठीक है। क्या ये और आगे शिफ्ट हो सकता है? बिल्कुल शिफ्ट हो सकता है। आगे जब भी शिफ्ट होगा जब फ़ायदा हो कुछ, ठीक है। तो मैंने इस कार्बोकैटायन को इस कार्बन पे लेके आया, तो इस कार्बन पे लेके आने के बाद आपको समझ आ रहा है कि अब अल्फ़ा हाइड्रोजन कितने हो गए। अब अल्फ़ा हाइड्रोजन आपको दिखेंगे यहाँ पर तीन, यहाँ तीन और यहाँ दो, तो इस तरीके से आठ अल्फ़ा हाइड्रोजन हो गए। अगर अल्फा आठ अल्फ़ा हाइड्रोजन हुआ तो ये तो फ़ायदा हुआ ना, तो इस वजह से यहाँ पर कार्बोकैटायन फॉर्म होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर दो बार शिफ्टिंग हुई, एक बार यहाँ से यहाँ और एक बार यहाँ से यहाँ, तो वन टू हाइड्राइड शिफ्ट यहाँ पर दो बार हुआ। अब न्यूक्लियोफाइल सेकंड स्टेप में अटैक कर जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इन्हें आप स्टेप मत काउंट कर लीजिएगा कि यहाँ पर पहला स्टेप इस कार्बन पे था कार्बोकैटायन, फिर इस कार्बन पॉजिटिव चार्ज आया, फिर इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आया, ये स्टेप में इंक्लूड नहीं होंगे। जो पहला स्टेप है फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन वो एक स्टेप कहलाएगा, और दूसरा स्टेप आपका कहलाएगा अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल। जो ये शिफ्टिंग वाली जो बातें हैं वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, ये स्टेप्स में काउंट नहीं किए जाएंगे, ठीक है। कहीं आप सोचोगे यहाँ पे तीन चार स्टेप हो गए, ऐसा कुछ नहीं है, टू स्टेप में ही ये रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। अच्छा, तो ये न्यूक्लियोफाइल अब यहाँ अटैक कर जाएगा, तो बिल्कुल सही प्रोडक्ट बनाया गया है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि पहला प्रोडक्ट जो है इस रिएक्टेंट से न्यूक्लियोफाइल के अटैक के बाद सही बनाया गया है, ठीक है। अब हम सेकंड क्वेश्चन को देखें तो सेकंड क्वेश्चन में बिल्कुल यही सबस्ट्रेट आपको गिवन है, रिएक्टेंट गिवन है और उसका न्यूक्लियोफाइल के साथ अटैक कराया है, लेकिन अब की बार आपको मैकेनिज्म फॉलो करना है एस एन टू वाला। अब एस एन टू की बातें आपको समझ में आती है कि ये वन स्टेप रिएक्शन है, जिसे हम कंसर्टेड रिएक्शन भी बोल सकते हैं, ठीक है। और इसमें कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन नहीं होता है, तो ये एक ही स्टेप में हो जाती है। तो एक ही स्टेप में क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल का अटैक भी हो जाता है और लिविंग ग्रुप का निकलना भी हो जाता है। जैसे कि ये इस कार्बन पे अटैक करेगा और ये लिविंग ग्रुप निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो बनाया गया है प्रोडक्ट बिल्कुल ठीक बनाया गया है, ठीक है। और ये न्यूक्लियोफाइल बैक साइड से अटैक करेगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, तो सेकंड प्रोडक्ट भी आपका क्या हो जाता है, सही हो जाता है, क्लियर है। अब हम अगर थर्ड के बारे में बात करें तो थर्ड में थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है, उसको देख लेते हैं। थर्ड में आपके पास यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा कार्बन इंक्लूड कर लिया गया है और फिर ब्रोमीन अटैच किया गया है और फिर इसमें न्यूक्लियोफाइल लग लिया गया है और एस एन वन मैकेनिज़्म आपको फॉलो करने के लिए बोला गया है, ठीक है। चूँकि ये थोड़ा सा बड़ा है समझाने के लिए, इसीलिए मैं स्क्रीन को चेंज कर रहा हूँ। फिलहाल आप ये याद रखिए कि इसका प्रोडक्ट ये दिया गया है, इसी को चेक करना ये गलत है कि सही है, ठीक है। देखिए तो आपके पास कुछ इस तरीके से था और न्यूक्लियोफाइल अटैक कराना है एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू। तो हमारा स्टेप तो पहले पता ही है ना कि पहला स्टेप क्या है, कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन। तो पहले कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन आपने कराया, ठीक है। अब आप सोच रहे हैं कि वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करें क्या फ़ायदा होगा। देखिए अभी फ़िलहाल यहाँ पर टू अल्फ़ा हाइड्रोजन है, ठीक है, तो हाँ फ़ायदा तो हो सकता है। देखिए ज़रा पाँच अल्फ़ा हाइड्रोजन हो गए ना अब यहाँ पर, ठीक, तो यहाँ पर हो गए पाँच अल्फ़ा हाइड्रोजन। क्या और फ़ायदा हो सकता है क्या शिफ्ट करा के देखिए। तो इस तरीके से आपने ये कराया शिफ्टिंग, तो आपको समझ आया कि अरे यहाँ पर तो तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन हो गए, ठीक है, दो यहाँ पर एक यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे तो तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन के। अच्छा शिफ्ट करा लिया, मान लो करा लिया, देखते हैं होता है कि नहीं होता है। अच्छा अगर एक और बार करा लेते हैं तो यहाँ पर, तो आपको समझ आएगा कि अब यहाँ पर आठ अल्फ़ा हाइड्रोजन आ गए, ठीक है। तो अब बताइए ज़रा वहाँ तक शिफ्टिंग होगी कि नहीं होगी वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। तो आंसर है नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? देखिए यहाँ से यहाँ बिल्कुल होगा, यहाँ से यहाँ नहीं होगा, क्योंकि पाँच अल्फ़ा हाइड्रोजन से आप तीन अल्फ़ा हाइड्रोजन की तरफ जा रहे हो, स्टेबल कंपाउंड से अनस्टेबल की तरफ जा रहे हो, तो ये तो स्पॉन्टेनियस नहीं हुआ ना, ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। फिर आप कहोगे कि अरे आगे जाएगा तो उसको फ़ायदा होगा ना पाँच से आठ, अरे पाँच से आठ तो जब मिलेगा ना जब पाँच से तीन वाला सिक्स तीन वाला कार्यक्रम हो पाएगा। ये कुछ ऐसा ही है कि मतलब आ, स्वर्ग में जाने के लिए पहले आपको कुएँ में जाना पड़ेगा, है ना, तो ये वाला काम आपको नहीं करना है, ठीक है। तो आपको ये एक लाइन ध्यान रखना है, शिफ्टिंग जब भी कराएंगे जब हर एक स्टेप में आपको थोड़ा फ़ायदा वगैरह दिखाई दे, ठीक है। इसका मतलब मेरा कार्बोकैटायन यहीं तक बनेगा, मतलब यहीं तक शिफ्ट हो पाएगा, और इसके बाद इसके बाद क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो जाएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको ये बनाना है, तो ये बनता है आपका प्रोडक्ट। लेकिन उसमें प्रोडक्ट क्या बनाया गया है, उसमें प्रोडक्ट आपका ये बनाया गया था जो कि गलत था, ठीक है। चलिए थैंक यू.